पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री किसी परिचय के मोहताज नहीं है। इस दौरान उनकी शादी को लेकर हमेशा चर्चा होती है। कई लोगों के साथ उनके नाम भी जुड़ते रहे हैं। अब बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री से कथित विवा की कामना लेकर MBBS की छात्रा शिवरंजनी तिवारी ने पध्यात्रा निकाली है। वह गंगोत्री के गंगा जल लेकर चित्रकूट पहुची थी। शिवरंजनी को पध्यात्रा करते हुए बागेश्वर धाम पहुचना है। वह 16 जून को वहाँ पहुचेगी। शिवरंजनी ने कहा है कि हम अपनी कामना बालाजी के सामने रख दी है। 16 जून को बागेश्वर धाम में इसके बारे में बताएंगे। वहीं कई मीडिया रिपोर्ट्स में यह दावा किया जा रहा है कि शिवरंजनी बागेश्वर सरकार से शादी की कामना लेकर जा रही है। वहां से हम लाइव बता देंगे कि हमारी कामना क्या है शिवरंजनी तिवारी ने कहा कि मैं 2021 से बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को फॉलो कर रही हूं। वहीं शिवरंजनी ने कहा कि मैं चार साल की उम्र से भजन गा रही हूं। अध्यात्म के प्रतिलगाव बच्पन से ही रहा है। अभी वहां MBBS कर रही है। वहीं बागेश्वर सरकार के विवादों को लेकर कहा कि वहां अंतर्यामी है। उनकी अलौकिक शक्ति पर संदे करना गलत होगा। शिवरंजनी ने कहा कि हमारी पध्यात्रा बहुत ही आनंदाई है। अभी तक कोई रुकावट महसूस नहीं हुई है। शिवरंजनी से सवाल किया गया कि बागेश्वर धाम पहुचकर आगे क्या करेंगी। इस पर उन्होंने कहा कि मुझे कुछ नहीं पता ह सब कुछ बाला जी को पता है क्योंकि किस्मत का लिखा कोई बदल नहीं सकता है। शिवरंजनी ने कहा कि हमारे समाज में लोग नास्तिक होना गर्फ का विशय का समझते हैं। हमें हमेशा बाला जी का साथ मिलता रहा है। सभी लोगों को सनातन धर्म पर गर्फ होना चाहि साथ ही इस से जुड़े रहे। इस यात्रा में शिवरंजनी तिवारी के पिता, भाई और अन्य लोग भी शामिल है।